जैसीरियों नमा सिद्धेप्या नमो अरियंताणं नमो सेधाणं नमो आयरियाणं नमो अचायाणं नमो लोए सपसाहूनं मंगिलम भगवान वीरो मंगिलम गोत मोगानी मंगिलम कुंद कुंदार्यो जैन धर मोस्तु मंगिलम सर्वि मंगल मांगल्यं सर्वि कल्याण कारकं प्रदानं सर्वि धर मानाँ जैनम जैतू सासिनं जैनम जैतू शासिनम तज्जयती परमि जोती समम समस्ते रिनन्ते परियाये दर पने तले बिशकला प्रति फलती पधार्ते मालिका यत्र परिमागम अस्य जीवं निशेद्य जात्यंद्य सिंदुर बिधानं सकल ने बिल सिताना बिरोदे मत्यनम नमा मैने कांतं इसे नाने भिने नेरे मले हुए प्रेवु आप सहज सभाव से सैयम में छूटे करम में मल विवु आत्मे ध्यान प्रभाव से बिमले जिने वरे दर से करते भेदे क्याने हिर्दै जगा ब्रांती बिगटी शांती प्रेगटी भाव अती नेरे मले वया भाव अती नेरे मले वया आचारे अमरचन देव द्वारा विर्चित यह है पुरुषा सिद्धिव बायनाम ग्रंथ जो की 226 लोकों में निवद्ध है और 226 लोकों के माध्यम से जो हमें हमारा सिद्धि का उपाय उस सुक की प्राप्ति का उपाय वता रहा है अध्यात्म और प्यवर्टी का अनुपम संगम है ऐसा यह अनुपम बाहदूति गरंथ इस पर हमारी चर्चा चल लही है अध्या अमरच्चन देव यहां पर पुरुषा सिद्धि का उपाय और उस उपाय में लगने वाले जीवों की बात कर रहे हैं कल हमने शलोक नमर पंद्रे में पुरुषा सिद्धि का उपाय देखा था कि पुरुषा सिद्धि का क्या उपाय है कि पुरुषा सिद्धि का उपाय है रतनात्रे रूप होना और रतनात्रे रूप होने का उपाय है उस अवेदी ग्यायक को प्राप्त करना उस अचल चैतन्य सुभाव को प्राप्त करना रत्ना तरे की प्राप्ती का कारण है और रत्ना तरे की प्राप्ती पुरुशा सिद्धी उपाय है और दूसरा कोई उपाय नहीं है इस पेकार की बात यहां पे की अभी यहां कह रहा है इस उपाय में कौन लगता है अध्यात्म तो बता दिया, अध्यात्म तो ऐसा होता है, अब ऐसे अध्यात्म के साथ प्रवर्टी कैसी होती है वो बता रहे हैं, अध्यात्म तो बता दिया, कि अध्यात्म तो क्या बता दिया, कि वो अभेद ग्यायक को प्राप्त करता है, अभेद ग्यायक को जानता है, अ जो ऐसे अध्यात्म को जानते हैं, उनकी यहाँ बात कह रहे हैं, उसके उत्थाने का में क्या लिखा है, जो इस उपाए में लगते हैं, उनका बर्णन करते हैं, देखो क्या कह रहे हैं? क्या कह रहे हैं, अनुसरताम पदम एत्त, इस पद का अनुसरन करते हुए किस पद का? उस रतना त्रे रूप पद का, जो उपर कहकर आए हैं, उस रतना त्रे रूप पद का अनुसरन करते हुए, अर्थात जो इस रतना त्रे रूप पदमी को जिनोंने प्राप्त किया है, जिनोंने इस पदमी का अनुसरन किया है, जिनोंने इस उपाय का अनुसरन किया है, औ कौन मुनी नाम कि मुनियों की ब्रती कैसी होती है करम विदा चार नित्य निरवी मुखा करम विद अर्थात पाप पाप किरिया मिस्रित आचार से नित्य सर्वता निरवी मुखा अभी मुख नहीं है उसके निरवी मुख हैं अर्थात परांग मुख हैं तथा एकांत विरती रूपा पर्द रव्यों से सर्विथा उदासी निरूप और अलोके की भवती अलोके को होते हैं अर्थात उनकी ब्रती की बात कर रहे हैं देखो प्रवर्ती की बात कर रहे हैं प्रवर्ती कैसी होती है तो प्रवर्ती के तीन विशेशन दिये हैं यहाँ पर अध्यात्म तो एक वेसेशन दिया कि इस पद का अनुसरन करते हुगे इस अध्यात्म का अनुसरन करते हुगे प्रवर्ति क्या है करम विता चाह नित्य निरवी मुखा पाप मिस्रित किरियां पाप मिस्रित आचारों से सर्वता रहत हैं और उनसे परांग मुख है और ए कांत बिरती रूपा परदरव्यों से सर्वता उदासीन है और अलोक की कुछ अलोकिक कुछ बिलच्छन लोक से बिलच्छन जिसका लच्छन लोक नहीं है जैसा लोक में पाया जाता है जैसा लोक में देखा जाता है जैसा लोक में जाना जाता है बैसी परवर्टी नहीं है कुछ अलोकिक पुरुष हैं, कुछ अलोकिक ब्रती है उनकी, उस अलोकिक ब्रती के कारण उनको अलोकिक पुरुष कहा, ऐसी उनकी किरिया होती है, मुनी ना मुनियों की, तो मुनियों की किरिया कह रहे हैं, उसकी बात हमने कल की थी, क्योंकि मार्ग तो टॉप का दिखाना ह इस पद भी को प्राप्त कि पद तो यही है, श्रावक पद गहन करने योग नहीं है वास्तम में, पद तो गहन करने योग यही है, पद तो मेरा यही है, श्रावक पद मेरा नहीं है, मेरा पद तो क्या है, रतना त्रह रूपी पद भी, मेरा पद तो रतना त्रह है अच्छार कुंद कुंदेव कहते हैं हे अंदिप्राणियो तेरा ये पद नहीं है अपने पद में आ कि अपना पद क्या है मेरा पद मेरा पद तो रतना तरह पद है मेरा पद तो अचलम चैतन्यम प्राप नोती वो मेरा पद है उस पद को प्राप्त जो है उनकी यहां बात कर रहे हैं यह ऐसा वो पद है उस पद भी को जो प्राप्त हुए है अनुसरतां पदम एतत उस पद भी का जो अनुसरन करते हैं उस पद का किस पद का अनुसरन करते हैं उस अच्छलम चैतन्यम प्रापनोती इस पद का जो अनु मुनियों की प्रवर्ती ऐसी होती है उन मुनियों की ब्रती ऐसी होती है ये कह रहे हैं आप क्या कह रहे हैं देखो ये तो सिंपर है इसकी अभी आगे बात आएगी करम विता चार नित्य निरवी मुखा पाप किरिया मिश्चित आचारों से सर्वथा परांग मुख हैं सर्वथा परांग मुख हैं सर्वथा परांग मुख हैं और आगे कह रहे हैं एकांत अविरती रूपा पर द्रब्यों से सर्वथा उदासिन रूप यहां एकांत का क्यार्थ है आप मैंसे किसी कोई बता है एकांथ का क्या अर्थ है यहां पे एकांथ अविरति रूपा एकांथ से अविरति है ऐसा अर्थ है क्या एकांथ से अविरति है क्या अर्थ है यहां एकांथ का एक लाज चलो हां एक एक लाज चलो नहीं एक अंत का अर्थ हैं अकेले से नहीं है अकेले से नहीं है यहां देखो क्या कह रहे हैं तो अंत का क्यारत आएगा फिर देखते हैं को यहां लिखा है परद रभ्यों से सर्व था उदासी नहीं लिखा है सर्व रूप से उदासी नहीं लिखा है सर्वत्र उदासी नहीं लिखा है सर्वथा लिखा है सर्वथा क्यों लिखा है सर्वथा कहें तो क्या परिशानी है सरवत्र कहें तो क्या परिशानी है और सरव रूप से उदासीन कहें तो क्या परिशानी है या सरव था क्यों कह रहे हैं आचाहि मरत संधिव मैं बता रहा हूं मैं बता रहा हूं मैं बता रहा हूं मैं इसलिए बात किया इतना सिंप्रार्थ नहीं है उसका देखो चार सब्द हैं सर्व सर्वात्र सर्विदा सर्वधा और सर्व था इन चारों मैं क्या रहा है सर्वध्र सर्व इंगे पेच्छा ओस सर्वधा है पज़या है सग तुस्टे है सभ शर्वथिय की पिच्छा और शर्वत्र शर्वत्र में में सर्वात्र में । सर्व जी गए चेत्र के पिछ्छा आता है सर्वत्र सब्द सर्विधा काल के सरस्वंधा सबस आता है काल की पीच्छा हां और सर Bennett का अरफ की आफ की बात कर रहे हैं कि सर भीधा की बात कर रहे हैं अर्थाथ हम बात कर रहे हैं तो जहां हम भाव की बात करें, वहाँ तीनों को तो समझी लेना, क्योंकि हम तीनों की बात नहीं कर रहे हैं, एक को अंतरख के बात कर रहे हैं, अंति दीपक की बात कर रहे हैं, जब हम भाव की बात करें, जब आचारे कहें भाव से, तो वहाँ समझना कि इन तीनों से भी कह रही हैं, क्यों? क्य सिर्वकृत्र से उदाशीन है यह यहाँ इत्वाव इंच ओदा знает ओं सर रवधा कें तो भाबहा पिछनी आएगा तीनी चीज़ आएंगी तो रवाव नतीपक यहां ड्रब्ब्लय सा शेत काल मूंर सो स्वध भाव में जो ऑन्त जहां चीजें जोड़े की होती हैं जहां चार सीजों में एक चीज लगती है तो आचारे चारों का बर्णन नहीं करते हैं अंत का बर्णन कर देते हैं या तो अंत का कर देते हैं या आधी का कर देते हैं आधी आधी दीपक या अंती दीपक इन दो का प्रयोग करते हैं हर बा तो जब भाव की बात कह रहे हैं तो द्रब्य चेतर काल तो ऐसे यहां पर सर्व ता कहने में सर्वरूप से उदासीन भी आ गया सर्वत्र उदासीन भी आ गया और सर्व था उदासीन भी आ सर्व था कहने में तो एक अंत अविरती रूपा कि एक को अंत में रखकर विचार जो है उन चार में से एक को अंत में रखकर था भाव को अंत में रखकर अविरती उदासीन था है उनको तो उनको पर द्रब्य, पर छेत्र, पर काल, पर भाव, इन चारों से उनकी ब्रत्य उदासीन है, उनको छेत्र से मतलब नहीं है, कौन सा छेत्र, ये छेत्र अच्छा है, कि ये वारा जंगल अच्छा है, कि ये वारा पत्थर अच्छा है, ये वारी शिला अच्छी है, ये व कि सब कालों से उदाशीन है कि नहीं, यह यह चक्रवती अच्छा है, यह गरी भी अच्छा नहीं है कि नि-पदरभ्य से भी उदाशीन है, उनको कोई फरक नहीं पड़ता है कि चक्रवती बंदन कह रहा है, è-क-Aं-T-Avhiraati MT- रूबा, इ-क्त-शा- लुत और कुछ अलोकिक ब्रती है, कुछ अलोकिक ब्रती है, ऐसा वो पद है, ऐसी उस पद भी को वो प्राप्त हुए हैं, जिस पद की यहां बात कर रहे हैं, मुनी पद की, वो पद कुछ उतकरष्ट है, वो पद कुछ अलोकिक है, उनकी ब्रती यह दी लोकिक ब्रती जैसी देख जैसी ब्रतियां पाई जाती हैं, बैसी ब्रति उनकी नहीं होती, कुछ अलोकिक होती है, इसलिए लिका भवती मुनी नाम अलोकिकी ब्रति, मुनियों को अलोकिक ब्रति होती है, अलोकिक ब्रति नहीं होती, कुछ बिलक्षन होती है, अलोकिकी अर्थात, लोक से बिलक्षन प लोक में जिसको लोकी परवर्थी कहा जाता है उस लच्छन से कुछ बिपिरीत लच्छन है इनकी ब्रेथ परवर्थी का लोक से बिलच्छन प्रकार की होती है कि यहां कह रहे हैं इस पद्वी को इस रत्ना तरह रूप पद्वी का अनुसरन करने वाले देखो टीका में क्या है इसमें क्या कह रहे हैं देखो एतत पदम अनुसरताम मुनी नाम ब्रती अलोके की भवती इसमें बास्ता में भावार्थ है ही नहीं यह भावार्थ लिखा हुआ है इसमें पूरी टीका है इसमें पनी टोटा मजी कि भावार्थ नहीं है इसमें इस सिलोक का क्या कह रहे हैं देखो एतत पदम अनुसरताम मुनी नाम रती अलोकिकी भवती पर इस लाइंकार्थ कर रहे हैं वो कि इस रतना त्रह रूप पद भी को प्राप्त की रतना त्रह रूप पद कैसा है कि रत्ना तेरूप पद अलोकिक है इसलिए उस अलोकिक पद को प्राप्त जीवों की प्रवर्टी भी अलोकिक होती है कि ये पद नहीं है कि मैं बैपारी हूँ कि मैं सीए हूँ कि मैं इंजिनियर हूँ कि मैं बरा सेट हूँ कि मैं गरीब हूँ कि मैं अमीर हूँ कि मैं ऐसा हूँ जो मैं collector हूँ कि मैं कौन हूँ ये पद नहीं है बास्तम में ये पद तो ऐसा पद है कि जिससे सिद्ध पद मिलने वाला है सिद्धों की सिर्णी में आने वाला जिनका नाम है उस पद की बात है यहां पे कि जो पद सिद्धों की श्रेणी में रखने वाला है हमें ये पद ऐसा है जो हमें सिद्धों की श्रेणी में विराजमान कराएगा ऐसा उस पद को प्राप्त महामुनियों की रीती लौकिक रीती से मिलती नहीं है उनकी जो रीती है उनकी जो प्रवर्ती है वो लौकिक से नहीं मिलती जैसी लौकिक प्रवर्तियां होती है उनसे नहीं मिलती कुछ अद्रवत है कुछ अलौकिक है उस अलौकिक पनि को बताना चाहरा है पनि टोड़ामल जी दो प्रवर्ती की चर्चा नहीं की है अभी सीधा अलोक की प्रवर्ती पर आये हैं पनी टोड अमल जी दो प्रवर्ती की चर्चा बाद में करेंगे पहले उनको मानो यही सब्द भाया हो अलोक की ब्रती अलोक की ब्रती है कुछ कि लोक की जैसा कुछ भी नहीं है वहाँ पर सब कुछ अलोक की ब्रती है में से यहां कह रहा हैं उनकी ब्रती लौकिक जैसी नहीं है इसी लिए हम उनकी ब्रती को लौकिक जैसी नहीं कराएं उनकी ब्रती को जहां लौकिक कराने जाएंगे वहीं प्रशानी खरी हो जाएगी और यदि वो अपनी प्रवर्ती लौकिक जैसी करने लगें तो फिर वो इस पद्वी धारा के पद्वी को प्राफ्ट नहीं है वो फिर जो लौकिक प्रवर्ति करने लगे हैं उनकी वो मुनि पद्वी नहीं है मुनि पद्वी तो वो है जहां प्रवर्ति अलौकिक होती है जहां प्रवर्ति लौकिक जैसी नहीं होती यहां तो उस पद्वी की बात कर रहे हैं यहां तो उस मुनिपद की बात कर रहे हैं यहां आचारपाद है पद्वी की बात नहीं कर रहे हैं यहां मुनिपद की बात कर रहे हैं वो मुनिपद कैसा है वो मुनिपद मुनि पद ऐसा है अलॉकित तो है ही मुनि पद ऐसा है जिसको चार ज्यान के धारी गन्दर भी नमस्कार करें वो पद है मुनि पद गन्दर नमस्कार नहीं करते हैं नहीं करते मुनी पो गणधर देव मुनी को नमस्का करते कि नहीं करते जब गणधर आचार है तो भी क्यों करेंगे जब आचार है और जब नमो लो इस अफसावनम बोलेंगे तो मुनी को नहीं हो रहा है क्या इस पद की बात कह रहा हूं इस पद को नमस्कार करते हैं उस पद की बात कह रहा हूं तो तो हो रहा है जब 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 आचारे सठ खंडागम लिख रहे हैं तो इस लिए कह रहा हूं किया आचारे पद भी है सटमे साथ में कुनिस्थान बढ़ती ही है जब गुरंत लिखेंगे या कुछ भी करेंगे तो वहां पर सारे मुनियों को नमस्कार हुआ न को नमस्कार हुआ उस्कज़ा यहां तो इसलोक की बाद की बात ऐसा है वो अलौक इस अम्हीं कि आ देखो kita हृए इसे रतना त्रह रूप पद्वी को प्राफ्ट हुए माहामनियों की लुक्श से मिलती नहीं है लग्रत लिखा हुआ है ठीका ही यह पूरी पोरी हम इच्छा ही मेरे हम ने भावारत लिखा हुआ है टीका तीन लायं की टीका किया भावारत सब्सते लिखा हुआ है बावारत नहीं है वहाँ पर तो यहाँ क्या क्या रहा है देखो कि लौक कि गरीती मिलती है तो यहां पर क wreak the लाक उफ्य ह Nepिसे जैसी और नोग've कि रीटी कैसी है कि लोग के विधिक कैसी कैसी है विव कि लटा रहे हैं कि क्या हैter क्षाषजिये करके रहे हैं कंपरेंगों करने का प्योक क्या है कि अदकेलिचन ने का विवरение करने का के कंपेजन देखा रहे हैं कि एक माल तो ऐसा है और एक माल ऐसा है माल तो यही है वो प्यॉर माल तो यही है इसलिए कंपेजन बतारा है दोनों की उसे प्रवर्ति की और इस प्रवर्थी बही कहते हैं क्या कह रहे हैं लोक पाप किरियाओं में आसकते होकर प्रवर्थन करता है जगत तो क्या करता है कि पाप किरियाओं में आसकती है उसकी लोक तो जगत में तो जीव क्या कह रहे हैं कि पाप किरियाओं में आसकते होकर प्रवर्थन कर रहे हैं आ सकती है उनकी पाप किरियाओं में बैपार करते हैं तो पाप किरिया करते हैं जो भी कारे करते हैं उसे पिते कारे में उनकी पाप किरिया है पुन्य किरिया में भी पाफ किरिया होती है पुन्य किरिया भी पाफ किरिया के मिना नहीं होती इसलिए हैं पाफ किरिया कह रहा है पाफ किरियां में आ सकते होकर कि पुन्य रूफ किरिया करेंगे तो उसमें भी जीव गात आदी तो होते ही है तो पाप किरिया तो वहां है ही कि बास्तम में तो ये लोग पाप किरियाओं में आसकत होकर प्यवर्टन करता है और मुनी पाप किरियाओं का चिंतवन भी नहीं करते करना तो बहुत दूर की बात है आशकती तो बहुत दूर की बात है चिंतवनवी नहीं करते पाप किरियाओं का चिंतवनवी नहीं करते आसकती पुर्वा प्यवर्तन कर रहा है और एक मुनिराज है जो पाप किरियाओं का चिंतवन भी नहीं करते बिकल्ब भी नहीं करते पाप किरियाओं का बिकल्ब भी नहीं है यह कह रहा है यहां कि पाप किरियाओं में आसकते होकर प्यवर्तन करता है मुनि पाप किरियाओं कचिंत्वन भी नहीं करते हैं चाहि दूर कि मुनिराज के कौन सी हिंसा पाइज आती है तो नहीं होती है नहीं होती है चीनिराज यह जान रहे हैं कि यहां जीव हैं और फिर भी चल लए हो तो इनसा लगेगी कर देखकर तो चलेंगे के बात के रहा हूं गयाँ यहाँ पर चर्णान योग की इन्सा का त्याग है इतना समझना मुझी राज़ों के तो רणान योग की इन्सा का ए बस बो आफदिग्याण से जानते भी है कि यहां जीव हैं तो भी चलते हैं लेकिन उनको दुस तुर्स इंसा नहीं कही जाती चड़नान योग ने क चड़नान योग के व्याख्यान के विधान में कि उनको उनको पर टोररो मझजी ने तो पापों का चर्णान योग की पापों का त्याग है जिसको जगत पाप कहता है उस पाप का त्याग है जिसको जगत हिंसा कहता है उस हिंसा का त्याग है वो हिंसा नहीं करते वो पाप नहीं करते जिसको जगत जूट कहता है उस जूट का त्याग है जिसको जगत कुशील कहता वह तुछ ड्रbig में लें लिखा आपदे pickup इन लिए के यहां जीव है तो भी चलते है इसलिए इसलिए तैंशा का भी ट्याग SPA की तो बहुत दूर की आप पिचारायशलिए कहा की यहां तो क्या तो कह रहे है नियो की बात करें का र theorna नियोग से त्रश्ताइस निम्स को सर्वता नहीं ले उसको सर्वता हैं यह तो गलत है वाथ सर्वता थ्याग नहीं है छड् Casamaya पिच्छा त्याग है बस जड्नान योग के पिच्छा उनको नहीं है क्या कह रहा हैं लोक लोग पाप किरियाओं में आसक्त होकर प्रवर्टन करता है और मुनी पाप किरियाओं का चिंतवन भी नहीं करते और दिखो आगे क्या कह रहे हैं दूसरा अंतर लोग अनेक प्रकार से सरीर की समाल और पोशन करता है जगत तो किसमें लगा हुआ है अपने सरीर को समालने में सरीर का पोशन करने में लगा हुआ है परन्तु मुनिराज अनेक प्रकार से सरीर को परिसह उत्पन करके उन्हें सहिन करते हैं क्या कहला है यहां तो देखो लोग अनेक प्रकार से सरीर की समार्व पोशन करता है और मुनिराज क्या करते हैं अनेक प्रकार से सरीर को परीसे उत्पन करते हैं वो सेम परीसे उत्पन करते हैं क्या कह रहा है यहां सरीर को परीसे उत्पन करके उन्हें सेहन करते हैं तो परिशय सेहन उत्पन करते हैं क्या कि परिशय उत्पन करके उन्हें सेहन करते हैं क्योंकि परिशय जह उनकी जीवन चरिया का एक अंग है परिशय जह के बिना मुनी चरिया पूरी नहीं होती यदि परिशय जह नहीं है तो परिशय जह के बिना मुनी चरिया पूरी नहीं होगी इसलिए यहां कह रहा है परिशे सेहन करते हैं मीज परिशे सेहन उनकी मुनी चरिया का एक अंग है और वो परिशे सेहन करते हैं तो श्रावकों की भी यह जिंबेदारी है कि उनको परिशे सेहन करने दे क्यों येदी हम उनको परिशंस नहीं करने दे रहे हो तो हम उनकी मुनी चरिया में बाधग बने रहे हैं येदी हम उनको परिशंस नहीं मुनी दे रहे कि गर्मी के दिन है और हमने का देखो अब मुनी रास तो कहेंगे नहीं मुनी रास को गर्मी तो लग रही है तो क्या करें कि बिंडो खोल लेते हैं जिससे हवा आती रहे थोड़ी तो तुमारा वो बिंडो खोलना पाप है हमको लग रहा है कि हमने सेवा कर दी मुनी की पाप है तुमने उनको उपसर्ग कर दिया उनके उपर ये मुनी राज के उपसर्ग है कि मुनी राज को हम परिसे सेन नहीं होने दे रहे हैं तो मुनी चरिया में बादक बना तो पाप काई कारण है है ना तो समझने चर्चा की है मैंने पहले इस्टोपदेश की चर्चा में एक और चर्चा की थी कि बास्तम में वह मीं से गर्मी हो रही है तो हवा का हवा का कोई माध्यम उपलब विकरा दिया सर्दी हो रही है तो ठंडी हवा के लिए ठंडी हवा को रोखने के रिए को माध बने रहे हैं उनकी मुनीचरिया में कि उनकी मुनीचरिया में उनको परिशा सेयन होने दें कि यह तो निश्टू नहीं हो जाएंगे हम उनको क्या लगता है जो कम निश्टू नहीं हो जाएंगे यह सोचना चाहिए कि नहीं सोचना चाहिए उनको पता था परिशा आएंगे यह जान कई मोने चालीया सभी बिना जाने नहीं को पता था इसलिए यहां कहता था श्याम उत्मन करके से न करते रहें हम इस प्रिप्र से करते हैं इस प्रिशिय में करते हैं कि अपने he बाव में अपने सरूप में इतनी एक आग्रता करते हैं अपने सरूप में लीनता को इतना उग्र करते हैं कि बहार में जो भी परिशय आते हैं उनको चिंदा नहीं है परिशय आ रहें कि नहीं है उनको परिशयों की तरफ द्रश्टी ही नहीं है परोन मुख यहां कहाना सभी सभी प्रकार से सभी प्रकार से उसमें उप्रकाना सर्विथा परौनमुक हैं पाप मिस्त्रित पाप किरिया मिस्त्रित आचार से सर्विथा परौनमुक हैं अर्था तो वो परिशय से भी परौनमुक हैं वो तो सदा स्वय उनमुक हैं वो तो सदा अपने सुभा में मगन हैं वो तो सदा अपने उसे चैतन्य आनंद मई सरूप में मगन है उनको बहार परिसे आदी कैसे रुचेंगे परिसे आदी हटाने के कारण, परिसे आदी लगाने के कारण परद रब्वे आदी कैसे रुचेंगे अरे जिसको पकवान में आनंद आता है उसको अन्य भोजन नीडस लगता है वैसे ही जिसको अपने उस चैतन्य ग्यानानंद मई आत्मा का आनंद आ रहा है वो इनमें आनंद कैसे लेगा वो इन्य रूप कैसे प्रवर्टी करेगा इन्य रूप प्रवर्टी नहीं करेगा फिर चाहे कितनी भी सर्दी आए, कितनी भी गर्मी आए और हम लोकी प्रवर्ती क्या बता रहे हैं सरीर की समाल करता है, सर्दी नहीं लग जाए गर्मी नहीं लग जाए ऐसा नहीं हो जाए और पोशन करते रहते हैं जहां देखो वहां सरीर को समालते रहते हैं हम, क्या करे रहे हैं हम, कंपेडिशन करे रहे हैं पनि टोटा मजजी लोकिक ब्रती और अलोकिक ब्रती की, कि कैसी है ये अलोकिक ब्रती, कि जहां जगत सरीर की समाल करता रहता है, सरीर का पोशन करता रहता है, जहां देखो वहां बस सरीर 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 ही दिखता है बहाँ ये मुनिराज सरीर का बिकल्ब तो है ही नहीं सरीर की तो बात ही नहीं है सरीर से परीशे उत्पन करके सेन करते हैं इसलिए जाते हैं सीतिर तू दरिया के किनारे आता है न वो बजन सीतिर तू दरिया के किनारे इसलिए जाते हैं जरिख बठा कि चम चमाटी चिल चल्चि नाती दूप में भी सिकर cuarto च्ण चूटी चंगर जाकर बैटे हैं उननों पता है परिषय उत्पन होगा यहां पर तो भषेंगे तो भी जा रहा है है इसलियगां वाइन परिशे जय उनकी वुनियचरियां का एक आंग है वो और ना गय करना है वह क forgal सब परिशा के उपसराइट आएंगे तो भी जा रहा है और यह कि यह तो इस Jeho समस्क्राइब युभ गया यूप तरशी से लग रहा है उनीज है को या यह Slick लोग रही है और में सुझान करके आ मा भी लोके व्रति का अंतर बताया कि सीत रे तू मैं जहां अंग ठ्टोड रहे हैं और सब लोके की जन अपने उन अंगों को सकोर के बैठे हैं अंगों को डखकर बैठे हैं कुछ पैन कर बैठे हैं कुछ करके बैठे हैं चार दीवारी में बैठे हैं और वो धीरवान वो धीरवान महामुनिराज तन को शिकोड़ते नहीं है उस थन्न को शिकोर देते हैं थंद लग रही हम अब लग रही हो अ montón मोटे नहीं है दन्न को ना मोडे नदी धोरे जीरे जेक़रे जेट की जको रहें जहां अंदा चीले छोरें पसु पंची चाहां लोरें गेडी कोरें तपबे धरें जहां पसु पंची छाया दूडते हैं जेट की जेट मास की उस चिल चिलाती लू में धूप में जहां पसु पंची छाया दूडते हैं वहां वो परवत की चोटी बजा कर वैटते हैं ये उनकी अलोकिक बढ़ती है गोरे धने घोरें गटा चाहूं ओरे डोरें जयों चलते हे लोरें त्यों त्यों फोरें बले ये अरे गटा गन गण गोर खार चा रही है पवन चल रही है तो भी ऐसा नहीं है कि यह अच्छी जिगर बैठ जाएं जहां हवा न लगे तीन चाप ब्रच्छों का गुरुप हो अच्छा सा तो हवाने लगे ऐसी जिगे बैठ जाएंगी नहीं, जहां हवान लगे वहाँ बैठेंगे परिसे उत्पन करके परिसे सेन करते हैं देहने हैं तोड़ें परेमारत थे सों पीती जोड़ें ऐसे गुरु ओर हैं हम हाते अंजुली करें ऐसे गुरुओं को हम हात अंजुली करते हैं जिन्होंने देह से ने को तोड़ दिया है और परेमारत से पीती जोड़ ली है तब अलोकिवरती आई है अलोकिवरती कव आई है? जब उस अलोकिक पने से प्रीती जोड़ी है जब उस अलोकिक अपने उस ग्यायक से प्रीती जोड़ी है जो अलोकिक है अचिनत सक्ति वाला है ऐसे उस अलोकिक ग्यायक से प्रीती जोड़ी है तब ये अलोकिक ब्रती आई है अलोकिक ब्रती उसके बिना नहीं आएगी अलोकिक ब्रती उसके बिना नहीं आ सकती कि अलोकिक ब्रती आजाए ऐसे ऐसे नहीं आएगी अलोकिक ब्रती उसे अलोकिक पद से उसे अलोकिक ग्यायक से प्रिती जोड़ी है ऐसे गुरू ओड़े हम हात अंजूली करें ऐसे गुरू को नमस्कार करते हैं ऐसे गुरू की बात है या उस उस सरूप की बात कह रहा है उस पद की बात कह रहा है कि उस पद का बिचार करो वो पद कैसा है और यह पद ही सार है यह पद ही मंगल है यह पदी उत्तं मैं यह पदी सरण है हाँ सदु मंगलम सदु उत्तं में सदु इसरण है परिशा सेहन करते हैं आत्म सभाहब में इतने उग्र हो जाते हैं कि उनको परिशियों की तरफ का बिचार नहीं रहता जानना तो होता है लेकिन विकल भी नहीं जाता परिशियों की तरफ विकल भी नहीं जाता कि परिशय हो रहा है उनको ये विकल भी नहीं आता कि सर्दी हो रही है यहां पे जो अपने उस सुभाव में रमते हैं एसे उसे सुभावदारी मुणिराज और क्या कह रहा है ऐसा नहीं मैं मुनियों की बात नहीं कह रहा है यह मुनियों की नहीं कह रहा है यह हमारे लिए कह रहा है कि ये पद ही बास्तम में एक मात धारन करने योग है, दूसरा कोई पद धारन करने योग है, बास्तम में तो ऐसी अलोकिक ब्रती हो जाना ही सार्थक है, ऐसी अलोकिक ब्रती रूप होना ही सार्थक है, यहां तो यह कह रहा है, यही पद धारन करने योग है, दूसरा पद ही कि लासा जगा रहे हैं उस पद को धारन करने की मन में भावना जगा रहे हैं अचाम अंत्चन्न-देव कि इस पद को पानी टेजिए भावनहों सची भावना वाव अगे भी एचार करेंगे कल अभी तो समय हो हम सब भी उस मुनिपद को धारन करें , उस मुनिपद को धारन करके .. शिद्धों की लगुनंदन बनकर उस सिद्ध वस्ताव को प्राप्त करें इसी मंगल भावना के साथ अभी की बात को यहां पर राम देते हैं कोई संगा हो आपकी तो पूछ सकते हैं नहीं तो जिन्मानी स्थिती करते हैं नेजे नेदी नेजे में बताई यह अनंतियों पेकार हैं उसे के लिए जिन्मानी मां को बन देना सते बारे हैं मां बन देना सते बारे हैं पूरी दास संग मैं जिन्मानी माता की जै महां जै मिन धर्म की जै आज के दिन्या